हेलो दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपकी YouTube वीडियो पर बहुत सारे व्यूज आएं तो उसके लिए आपको अपने चैनल का SEO जरूर करना चाहिए तो आईए आज हम समझते हैं आप अपने चैनल का SEO कैसे कर सकते हैं तो SEO करने के लिए आप अपने मोबाइल में सबसे पहले एक अप्लिकेशन डाउनलोड करेंगे अब हम सर्च बार पर सर्च करेंगे वीड आईक्यू वीड आईक्यू देखिए सेकंड नंबर पर ही यहां पर एक अप्लिकेशन होगा इसको हम इंस्टॉल कर लेंगे थोड़ी दिर में हमारा अप्लिकेशन इंस्टॉल हो जाएगा इसके बाद हम स्टेप बाई स्टेप इस अप्लिकेशन को कैसे हमें यूज करना उसके बारे में समझेंगे हमारा एप्लिकेशन इंस्टॉल हो चुका है इसे ओपिन करेंगे यह एप्लिकेशन यूट्यूब से सर्टिफाइड है इसलिए इसमें डरने की कोई बात नहीं है अब हम यहाँ पर गेट स्टार्टेट फॉर फ्री पर जाएंगे लेट्स गो यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन ही चूज करेंगे स्टार्ट मोनेटाइजिंग माई चैनल नेक्स्ट अब यहाँ पर आप अपना नाम लिख सकते हैं जैसे कि मैंने लिखा अन्जू नेक्स्ट यहाँ पर आपको बताना है कि आप कितने टाइम से क्रियेटर हैं थ्री प्लस एयर मैंने किया अब हम फर्स्ट ऑप्शन ही चूज कर रहा है आई नो अलॉट अबाउट यूट्यूब इस पर क्लिक करेंगे अब फुल टाइम क्रियेटर है पार्ट टाइम क्रियेटर है इसके बारे में यहाँ पर जानकारी देंगे माले जैं अब आपको यहाँ से वह आली इमेल साइन अप करनी है जिससे आपने अपना यूट्यूब चैनल क्रियेट किया होगा अब यहाँ पर कनेक्ट माई चैनल पर क्लिक करना है आपको कनेक्टिंग हो रही है यहाँ पर आपको वापस से अपने चैनल पर क्लिक करना है अलाओ कर देंगे अब देखिए आपको यहाँ पर सेकंड ऑप्शन शो हो रहागा एड यूर गोल इस पर आपको क्लिक करना है नेक्स्ट करेंगे अगें नेक्स्ट यहाँ पर आप फर्स्ट ऑप्शन ही चूज कीज़ेगा यस आई वांट तो गेट माई चैनल किया है मैं आपको यहाँ पर डेली आइडियास पर जाना है जो कि आपको सब से नीचे शोगां यहां पर एस पर आप क्लिक करेंगे अब आपको ये एब खुदी बताता है कि आपको किस-किस टॉपिक पर वीडियो बनाना चाहिए जैसे कि मेरा पहला ये वाला टॉपिक हो रहा है मैं इसका स्क्रीन शॉट ले लोगी आप भी इसका स्क्रीन शॉट ले करके अपने फोन पर रख सकते हैं और बाद में वीडियो बना सकते हैं इसको डिश्मिस करेंगे सेकंड दिया है इसका स्क्रीन शॉट लेंगे इसको डिश्मिस करेंगे थर्ड दिया है इसका स्क्रीन शॉट लेकर कि इसको डिश्मिस कर देंगे यानि कि डेली वो खुदी आपको आइडियास देगा अब आप में रिसर्च पर जाएंगे यहाँ पर हम अपना कीवर्ड सर्च करेंगे आप अपना टाइटल दे सकते हैं जैसे मैंने मानलीची दिया कोई भी मेरा यूर चैनल में अपना देख लेती हूं जैसे खाखा कर मोटी हो गई पीचू इस वाले वीडियो का मैं देखती हूं ऐसी यह खाखा कर मोटी हो गई पीचू सर्च करेंगे अब देखिए यहां से हम यह पता कर सकते हैं कि हमें इस टॉपिक पर वीडियो बनानी चाहिए या नहीं बनानी चाहिए आपको सबसे पहले ध्यान देना है Volume पर और Competition पर ठीक है? Volume and Competition अगर Volume आपका ठीक है पचास से कम है ठीक है आपका Volume Competition आपका Very Low है Low है तो ठीक है और Medium है तो भी ठीक है But High नहीं होना चाहिए अगर Medium है तो आप वीडियो बना सकते हैं But अगर Low और Very Low है मैं अपना कोई भी वीडियो एक Select कर लेती हूं यही वाला मैंने Select कर लिया आप देखिए यहां पर कोई Tag नहीं है जाएदा क्योंकि मेरा बहुत पुराना वीडियो है यह सजेस्ट कर रहा है कि यहां पर Recommended Keywords आप यह ले सकते हैं अब देखिए हमारा SEO Score जो है वह हम यहां से देख लेंगे जैसे तो ठीक ठाक है आपको जो भी कमी हो अगर आप यहां से चेक्लिस्ट से भी देख सकते हैं मेरा Title Length जो है उसमें थोटी प्राब्लम है Description सही है Tag Length सही है अगर आप Closed Captions करना चाहते हैं वह कर सकते हैं मैं नहीं किया अगर आप Facebook या किसे प्लेटफॉर्म पर Share करना चाहते हैं तो वहां से भी कर सकते हैं यह आपका Green हो जाएगा बाकि मेरा काफियत तक सही है link in description में भी आप डाल सकते हैं description में आप किसी channel, video या किसी भी चीज की आप links डाल सकते हैं बसे मेरा काफियत तक सही है इसलिए ये मेरा SEO score सही है कोई problem नहीं है इस तरह से आप अपना जो भी SEO score है check कर सकते हैं अगर इसमें कोई problem है आप tag line, इसमें tag भी और लगा सकते हैं अगर आपको कोई problem है इसमें tag लगाने के लिए आपको अपने ही YouTube channel पर आप जा सकते हैं इसमें आपको third option show होगा, देखिए यहाँ पर turn or incognito इस पर click करेंगे आप अपने title या उसे related search कर सकते हैं कोई भी keyword जैसे मैंने किया, यहाँ पर देखिए इतने सारे keywords आ रहे हैं इनको आप copy करके अपने tag में लगा सकता है जिससे आपका SEO improve हो जाएगा अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like करें, चैनल को subscribe करें और please अपनी opinion भी जरूर दें और किस topic पर हम वीडियो आपको provide करें इसके बारे में भी आप हमें जानकारी दीजे करें